दूसों, शाओमी पैड 6, यह पैड जो टैबलेट आ रहा है, यह लॉंचिंग से बिल्कुल करीब है, यहाँ पर पहले मैं आपको बता दू कि सीरीज में क्या-क्या चीज़ें आ रहे हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर बता दू कि शाओमी का पैड 6 है, पैड 6 प्रो है, पैड इस प्रेटर्स हैं, और स्पस्फिकेशन जो हैं, मैं आपको एक बार और याद दिला दू कि 9000 डायमेंड सिटी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, कि मतलब-मतलब यहाँ पे साफ खागया है, कि यह 9000 डायमेंड सिटी एसोच के साथ है, उसके साथ ही एर जनेरेशन व इस पैड में, टेबलेट में सब पीछे रह जाएंगे, इसका ऐसा स्लोगन है, कि 144 हल्टेज रिफ्रेश रेट के साथ है, और 120 वाड़ फास सारजिंग के साथ है, और भी इसके आगे इंट्रेस्टिंग कवर है, जो आपको यह चीज़ बहुत चौंका देने वाली है, शु नहीं होगा, लेकिन टॉप एंड मॉडल शौमी का पैड 6 प्रो, स्नाप डेगन 8 प्लस जनेरेशन वन के साथ आएगा, हमें सिरी इससे मने आपको बता है कि 9,000 SOC के साथ है, जो कॉलकन दोनों भी प्रोसेसर विरेंड को मिलेंगे, लेकिन यह सी साफ नहीं है, कि यह रिज नया वर्जन आने की उम्मीद है, अफ़ाओं की तोर पे बता चलता है कि मिट रेंज का फ्लैक्सिब टियर बेस्ट फॉर मनी, प्रपोजल साबित भी होगा, और यहाँ पे अगर हम प्राइस को लेकर बात करें, तो प्राइस के लिए यहाँ पे कुछ खुलासा नहीं किया सारी चीज आपको यह है, इसके लिए यहाँ पे इनोंने कमेंट किया है, कि शौमी पैड सीरीज है, कई फ्लैक्सिब स्मार्टफोन को पीछे छोड़ देगी, यह इस 2022 की बात कर रहा है, और इसी साल में वो लॉंच करने के भी प्लानिंग कर रहा है, कि यह लगबे लगब जब लाइक करने शेर करने मिलता हूँ, मैं से नाइक बढ़ी में तब तक कलिए, टेक केर